बीजावर के ग्राम बक्सोई में खादधान वितरण को लेकर सेल मैन की कार्य प्रणाली पर उठे सवाल ग्रामीणों का कहना है चिन्हित लोगों को ही खादधान दिया जा रहा है जबकि बाहर से आए कई प्रवासी मजदूर खादधान से वंचित हैं मामले की शिकायत ग्रामीणों ने तहसील कारले पहुँचकर SDM DP द्रवेदी से की है मामले को गंभीरता से लेते हुए SDM ने खादधे अधिकारी रतन कुम्रे को जल्द ही जाच रिपोर्ट तैयार करने को कहा लाकूंगी और मजदूर के लिए कहीं मिलनी आओ और भू के मरने की नौमत आ गई है मैं और क्या करूंगी और सरकार से सना था कि ए तीन महीने कोरोना की बज़े से मिलेगा वो मुझे नहीं मिला है कि हम लोगों को तीन महीने से जो लोगडाउन लगा था तो उसका रासन नहीं दिया गया है जैसे जहां पर बक्सोई गाउं में भट रहा है सेल्समें बांट रहे हैं तो उन से कहा तो वो कहते हैं कि तुमारी आईडी नहीं खुल रही है करने य सब्सक्राइब लेगी अब सरकार ने तो कहा था जिसके पास परमठ है उसको भी मिलेगा और जिसको पास नहीं है जो पीलेगा है तो तीन महीने का यह चाहिफा ग्राशन पीड लॉट ते जोगडाउन जिया गया है हम अंब it Webs po लोक्डाउन में कुछ काम भी नी दिया रहा है